नमस्कार, आप देख रहे हैं fast samachar. मैं हूं आपके साथ उन्नति मिश्रा। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अभी इस समय हमारे साथ मौजूद हैं न्यूजीलैंड में आयोजित हुए पावर लिफ्टिंग कंपटीशन में चार स्वर्ण पदक जीत के लाने वाली हमारे shivpuri शहर की बेटी, जिन्होंने हमारे देश प्रदेश में नाम रोशन किया है हमारे शहर shivpuri का, मुस्कान शेख। मुस्कान, आपका हार्दिक स्वागत है।
शुक्रिया।
तो मुस्कान, कैसा लग रहा है आपको नंबर वन खिलाड़ी बनने के बाद आज?
बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मैं बता नहीं सकती, मेरे पास शब्द कम पड़ गए, इतना अच्छा लग रहा है, सब लोग बहुत खुश हैं।
आम, आप स्पोर्ट्स की फील्ड में काफ़ी लंबे समय से एक्टिव हैं, तो कैसे आपका मन बना कि मुझे पावर लिफ्टिंग में आगे बढ़ना चाहिए?
एक्चुअली मैं बहुत पहले से गेम में आ गई थी। मैं पहले हैंडबॉल खेलती थी, पर हैंड हैंडबॉल में मुझे इतना स्कोप दिखा नहीं, तो मुझे कोई ऐसा इंडिविजुअल गेम चाहिए था और पापा को भी मेरे पोटेंशियल के बारे में पता था, तो वो कोई पावर वाला गेम ढूंढ रहे थे। फिर उसी बीच पावर लिफ्टिंग का कंपटीशन सुना, तो पहली बार ट्राई दिया उसमें, तो उसमें अच्छा हुआ, पहले बार में ही मेडल आ गया। तो फिर धीरे धीरे उसमें इंटरेस्ट बढ़ता गया। फिर मैं अपने कोच से मिली, एम आर निवासकर सर, जो कि सीनियर पावर लिफ्टर हैं, तो उन्होंने और मुझे ट्रेन किया और फिर मेरा नेशनल में भी मेडल आ गया, फिर उससे कॉमनवेल्थ में हो गया, तो ऐसे ऐसे आगे बढ़ गया सब।
क्या स्ट्रैटेजी रही आपकी कंपटीशन के दौरान जब वहाँ आप खेल रहे थे?
वहाँ पे पहले तो बहुत ज़्यादा नर्वस थी मैं, डर लग रहा था अंदर से, क्या होगा कैसे नहीं होगा। पर जो हमारे साथ ऑफिशियल्स गए थे उन्होंने बस ये बोला कि अपने साइड से बेस्ट दो, बाकी जो होगा ऊपर वाले को छोड़ दो। तो बस अपना नर्वसनेस काम करके बस अपने साइड से बेस्ट देती गई और जो हो गया।
सबसे ज़्यादा गाइडेंस और सपोर्ट किसका रहा आपको?
सबसे ज़्यादा तो मेरे पापा का सपोर्ट, मतलब बचपन से ही उनका पूरा सपोर्ट है मेरे को। और अब जब मैं जा रही थी तब भी वही मुझे ड्रॉप करने आए थे और बहुत ज़्यादा सपोर्ट, सबसे ज़्यादा उन्हीं का ही सपोर्ट है।
अम, आप कब से तैयारी कर रहे थे कॉमनवेल्थ गेम्स के लिए?
अ, जब से मैं, मेरा नेशनल में केरला में मेडल आया था, उसके बाद से मुझे इन्फॉर्म किया गया था कि मेरा कॉमनवेल्थ में सिलेक्शन, तब से ही मेरा बहुत तगड़े से कॉमनवेल्थ के लिए प्रैक्टिस चल रही थी।
आपने आज एक कीर्तिमान हासिल किया है, तो आप क्या संदेश देना चाहेंगी उन बच्चियों को जो आज आपसे इंस्पायर हैं, प्रभावित हैं, और उनके घर वालों को जो बच्चियों को मना करते हैं पावर लिफ्टिंग जैसे स्ट्रॉन्ग गेम के लिए, क्या कहना चाहेंगी आप उन्हें?
मैं बस उनसे ये बोलना चाहूँगी कि बिल्कुल भी डरिए मत, अपनी बच्चियों को भेजिए, वो भी मेरे तरह ही है, वो भी लड़कियाँ ही है और वो भी देश का नाम रोशन कर सकती हैं। तो आप बिल्कुल मत डरिए और उनको बिल्कुल अच्छे से भेजिए। और लड़कियाँ भी, मुझे पता है आप लोग कर सकते हो, बस थोड़ा सा झिझक के अंदर मन में बट मत रखिए, जैसे मैंने किया है वैसे आप भी कर सकते हो।
अम, कल आपका नगर में भव्य स्वागत रखा गया था, तो कैसा लगा आपको इतना प्यार और सम्मान सभी का पाकर?
अ, मैं सच बताऊं तो जब मैं न्यूजीलैंड में थी तब मुझे इतना बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि ऐसा कुछ होने वाला है। जैसे ही मैं यहाँ आई देख के मैं भावुक हो गई थी, सच बताऊं तो, कि इतना प्यार इतना सम्मान सब लोगों ने मुझे दिया, मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ।
जो आपके साथ नेबर्स जो आपके कंपटीशन कर रहे थे, जो आपके साथ फाइनलिस्ट में पहुंचे, कौन-कौन से देश की बच्चियां आपके साथ फाइनल्स में पहुंची थी?
वहाँ पे न्यूजीलैंड का था, न्यूजीलैंड की थी, ऑस्ट्रेलिया की थी, कनाडा की थी, मतलब बहुत सारे देश की थी। तो
अब आगे की क्या तैयारी रहेंगी, फ्यूचर प्लान्स क्या हैं आपके?
फ्यूचर प्लान है कि अभी सब जूनियर में मेडल आया है, प्लानिंग करी हूँ जूनियर में भी आए और उसके बाद सीनियर में भी आए और ये कारवां चलता रहे।
तो मतलब पूरा फुल प्लानिंग है कि हमें shivpuri का नाम और रोशन करना है।
बिल्कुल जी, बिल्कुल, इंशाल्लाह ऐसा ही हो।
तो ये थी हमारे साथ मुस्कान शेख, जिन्होंने न्यूजीलैंड में आयोजित कॉमनवेल्थ गेम्स में चार गोल्ड मेडल हासिल किए हैं। हम सभी मुस्कान को हार्दिक बधाई देते हैं। fast samachar एवं shivpuri के सभी वासी मुस्कान को बहुत बधाई देते हैं और उनके अच्छे फ्यूचर के लिए, अच्छे भविष्य के लिए भगवान से कामना करते हैं। Thank you Muskan.
Thank you.